तो देहरादून से मसूरी के लिए प्रस्तावित रोपवे एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे होगा। रोपवे की लंबाई लगभग 5.5 किलोमीटर होगी, जो हांगकांग के गोंगपिंग रोपवे की लंबाई 5-7 किलोमीटर से महज 100 मीटर कम है। इस रोपवे के बनने से दून से मसूरी मात्र 15 से 18 मिनट में पहुंचा जा सकेगा। इससे मसूरी में लगने वाले ट्रैफिक के साथ ही सुरक्षित पर्यावरणीय दृष्टि से यात्रियों को सुविधाजनक यातायात का साधन सुलभ होगा। तो वहीं सोमवार को रोपवे निर्माण में स्थानीय लोगों का पक्ष जानने के लिए उत्तराखंड पर्यटन विकास परिषद ने पर्यावरण संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सौजन्य से लोक सुनवाई का आयोजन किया। लोक सुनवाई में सभी उपस्थित ग्रामीणों ने पूर्ण रूप से प्रोजेक्ट को लगाने पर सहमति दी। इसके साथ ही स्थानीय व्यक्तियों को रोजगार प्रदान कर क्षेत्र के विकास की मांग की और एडीएम जीसी गुणवत्ता गुणवंत की अध्यक्षता में पुरकुल स्थित प्राचीन शिव मंदिर में लोक सुनवाई का आयोजन किया गया। उन्होंने कहा कि यह रोपवे दोनों शहरों के लिए रोमांच और पर्यटन की नई संभावनाओं के दौर खोलेगा। सबसे पहले आपको बताते चले, Messrs Mussoorie sky car company private limited के अधिकारियों ने ग्रामीणों को रोपवे से होने वाले लाभ और परियोजनाओं के संबंध में विस्तार से जानकारी दी। ग्रामीणों ने मांग करते हुए कहा कि रोपवे से सृजित होने वाले रोजगार के अवसर में ग्रामीणों को प्राथमिकता देने के साथ क्षेत्र के विकास के लिए भी काम किया जाए, जिस पर अवगत कराया गया है कि ग्रामीणों को रोजगार के मौके उपलब्ध कराने के साथ ही क्षेत्र का विकास तेजी से होगा। भारत और England के बीच Lords Test में जोरदार टक्कर देने को मिली है। मैच के दौरान कई ऐसे मौके आए जब दोनों टीमों के खिलाड़ी एक दूसरे से उलझते नजर आए। टीम India के तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह खासतौर से इंग्लिश टीम के निशाने पर थे, तो वहीं तीसरे दिन जहां जेम्स एंडरसन ने उन्हें कुछ कहा तो पांचवें दिन जोस बटलर और मार्क वुड ने बुमराह को स्लेज करने की कोशिश की। ये घटना आपको बताते चले बुमराह और मोहम्मद शमी के बीच नवे विकेट की साझेदारी के दौरान हुई। दोनों ने नवासी रनों की नाबाद साझेदारी की। England के गेंदबाज नवा विकेट लेने के लिए तरसते रह गए। जब उन्हें सफलता नहीं मिल रही थी तब वे आपको बताते चले स्लेजिंग पर उतर आए। पारी के बानवे ओवर के खत्म होने के बाद विकेटकीपर जोस बटलर ने बुमराह को कुछ कहा। इसके बाद बुमराह को मैदानी अंपायर से बात करते हुए देखा गया। अंपायर इलिंगवर्थ भारतीय पेसर के समझाते हुए नजर आए और आपको बताते चले इससे पहले मार्क वुड ने भी बुमराह को कुछ कहा था। इसके बाद England की दूसरी पारी के दौरान virat kohli, मोहम्मद सिराज ने England के ओली रॉबिन्स और जोस बटलर पर पलटवार किया था। अब इस पूरे मामले पर टीम India के ओपनर केएल राहुल ने रिएक्ट कर दिया है। उन्होंने मैच के बाद इस मामले पर बयान दिया और राहुल ने कहा कि यदि हमारे किसी एक खिलाड़ी को विपक्षी निशाना बनाएंगे तो इसका जवाब उन्हें भारतीय cricket टीम के 11 खिलाड़ी देंगे।